नमस्कार, मैं हूं अभिषेक चंद्रा। राजनीति का अर्थ समय के साथ बदल गया है। राजनीति का एक जमाने में अर्थ और मकसद होता था नीति की राज की स्थापना, लेकिन अब राजनीति का अर्थ और मकसद दोनों बदल गया है। आज राजनीति का मकसद किसी तरह से राज पर काबिज होने की नीति हो गया है। आज कोई शरीफ और गरीब आदमी चुनाव लड़ने की सोच भी नहीं सकता। चुनाव में धन बल का इतना जोर है कि अच्छे लोगों की राजनीति में आने का रास्ता ही ऐसा लगता है कि बंद हो गया है। अब राजनीति में धन बल वालों का, बाहुबलियों का बहार है। बिहार के 160 विधायक यानी कि सड़सठ प्रतिशत विधायक करोड़पति हैं। आप ये जानकर आश्चर्यचकित होंगे। ज्यादातर आपराधिक रिकॉर्ड वाले विधायक हैं। जाहिर है राजनीतिक सुचिता की बात अब पुरानी हो गई है। सियासी पार्टियां धन, पशुओं, बाहुबलियों को ही अपना उम्मीदवार बना रही है। जो धन पशु है उनको अपना उम्मीदवार बना रही है, बाहुबलियों को अपना उम्मीदवार बना रही है। आज इस वीडियो में हम ऐसे ही धनबलियों और बाहुबलियों की बात करेंगे जो बिहार में अपनी गहरी पैठ बना चुके हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं जेडीयू की प्रत्याशी पूनम देवी की, पूनम देवी यादव की। इनकी सबसे पहले इसलिए बात क्योंकि ये सबसे अमीर महिला उम्मीदवार हैं, बिहार की सबसे महिला, अमीर महिला उम्मीदवार हैं और एक बड़े बाहुबली रणवीर यादव की पत्नी हैं। पूनम देवी खगड़िया से विधायक हैं और इस बार भी जेडीयू की उम्मीदवार हैं। इनकी कुल संपत्ति इकतालीस करोड़ चौंतीस लाख रुपए है। इनके पति रणवीर यादव नरसंहार मामले में सजा याफ्ता हैं। दूसरे नेता जिनकी चर्चा आज हम कर रहे हैं वो है अजित शर्मा। ये भागलपुर से विधायक और कांग्रेस के उम्मीदवार हैं। इनकी कुल संपत्ति 40 करोड़ संतावन लाख रुपए हैं। ये अपराधी तो नहीं लेकिन धनबल में बहुत आगे हैं। बाहुबलियों की बात हो और अनंत सिंह की चर्चा ना हो तो ऐसा हो ही नहीं सकता। अनंत सिंह मोकामा से निर्दलीय विधायक हैं और इस बार आरजेडी के उम्मीदवार हैं। इनकी कुल संपत्ति 28 करोड़ रुपए है। हत्या, अपहरण समेत कई आपराधिक मामले इनके खिलाफ दर्ज हैं। कभी ये नीतीश कुमार के बेहद खास होते थे, लेकिन आज इनके निशाने पर हैं। जेल से ही चुनाव लड़ रहे हैं। ये चुनाव निर्दलीय चुनाव जीतने का दमखम रखते हैं। ऐसे में आरजेडी के उम्मीदवार बन जाने से इनको हराना बेहद मुश्किल है।
धनबल और बाहुबल का सहारा नहीं लेने के सियासी पार्टियों के दावों को ये नेता फिलहाल तो मुंह चढ़ाते हुए नजर आते हैं। वैसे इस तरह के सैकड़ों उम्मीदवार हैं जो या तो धन पशु हैं या फिर बाहुबली हैं। टिकट बांटते वक्त बिहार के सभी दल धन और बल का सहारा जरूर लेते हैं। इनमें आरजेडी सबसे आगे है, जिसने इस बार के चुनाव में भी दागी और बाहुबलियों या उनकी पत्नियों को टिकट थमाया है। राजवल्लभ यादव नवादा से आरजेडी के पूर्व विधायक हैं, आप परिचित होंगे इस नाम से। ये नाबालिग से रेप मामले में सजा याफ्ता हैं। इस बार इनकी जगह पार्टी ने इनकी पत्नी विभा देवी को अपना उम्मीदवार बनाया है। ये सैकड़ों करोड़ के मालिक हैं और पत्थर माफिया के नाम से मशहूर हैं। दूसरे आरजेडी के संदेश से विधायक हैं अरुण यादव, जो नाबालिग से रेप के आरोपी हैं और अभी फरार चल रहे हैं। इनकी पत्नी किरण देवी को आरजेडी का टिकट मिला है। रामा सिंह को भला कौन नहीं जानता, ये वैशाली से पूर्व सांसद हैं, हत्या और अपहरण के आरोपी हैं। रघुवंश बाबू के विरोध के बावजूद आरजेडी में इन्हें एंट्री मिली है और इनकी पत्नी को महनार सीट से आरजेडी का टिकट भी मिल गया है। आनंद मोहन भी एक नाम है, आनंद मोहन शिवहर से पूर्व सांसद हैं। डीएम जी कृष्णैया हत्याकांड में सजायाफ्ता हैं। पत्नी लवली आनंद और बेटे चेतन आनंद को आरजेडी ने अपना उम्मीदवार बनाया है। बेटे चेतन आनंद शिवहर सीट से और लवली आनंद को सहरसा से आरजेडी का टिकट मिला है इस बार। राजनीतिक सुचिता का दावा करने वाले जेडीयू भी धन बल और बाहुबल के मामले में पीछे नहीं है। इस बार भी बाहुबलियों और दागियों को टिकट देकर जेडीयू ने बता दिया है कि इस मामले में वो भी बाकी किसी से अलग नहीं है, किसी पार्टी से अलग नहीं है, ये स्पष्ट किया है जेडीयू ने। रणवीर यादव खगड़िया से पूर्व विधायक हैं, नरसंहार मामले में हैं सजायाफ्ता। इसके अलावा रंगदारी हत्या की कोशिश का आरोप भी इनके ऊपर है, अभी फिलहाल जेल में है। इनकी पत्नी पूनम यादव 2005, 2010, 2015 में खगड़िया से जेडीयू विधायक रही हैं। ये इस बार भी खगड़िया से पूनम देवी को नीतीश कुमार ने अपना उम्मीदवार बनाया है। अमरेंद्र कुमार पांडे कुचायकोट से जेडीयू विधायक हैं, गोपालगंज ट्रिपल मर्डर केस में आरोपी हैं। इन्हें इस बार भी कुचायकोट से जेडीयू का टिकट मिला है। ये गोपालगंज के कुख्यात सतीश पांडे के भाई हैं। गोपालगंज में इनके नाम का सिक्का चलता है। मंजू वर्मा को भला कौन नहीं जानता। चेरिया बरियारपुर इलाका है बेगूसराय में, यहाँ से ये विधायक हैं, पूर्व मंत्री हैं और मंत्री रहते हुए मंजू वर्मा के जो पति हैं वो बालिका गृहकांड और आर्म्स एक्ट के मामले में आए थे, फंसे थे और फिलहाल जमानत पर बाहर हैं। नीतीश कुमार ने इन्हें चेरिया बरियारपुर से फिर से टिकट दिया है। ये जेडीयू का टिकट जो है इन्हें फिर दिया गया है। जाहिर है बिहार की राजनीति में धन बल और बाहुबल का बोलबाला है, इसे ही चुनाव जीतने की गारंटी माना जाता है। आंकड़े भी इसकी गवाही देते हैं। उम्मीदवार अगर आपराधिक मामलों का आरोपी है तो उसके जीतने की संभावना 15% होती है। साफ छवि का उम्मीदवार मैदान में उतरे तो जीतने की संभावना मात्र 5% होती है, ऐसा हमने सोशल मीडिया और बाकी जगह पे चर्चे में सुना है। हाल ही में जारी इलेक्शन वॉच और एडीआर यानी कि की रिपोर्ट जो है उसके मुताबिक साल 2005 से अब तक दस हज़ार सात सौ पचासी, ten thousand seven hundred eighty five उम्मीदवार चुनाव मैदान में उतरे। इनमें 30% ऐसे थे जिन्होंने खुद पर लगे आपराधिक आरोपों की घोषणा की। इन दागी लोगों में 20% ऐसे हैं जिनके ऊपर गंभीर आरोप लगे हुए हैं। जीत के बाद आठ सौ बीस सांसद ऐसे, 820 सांसद और विधायक ऐसे हैं जिनका विश्लेषण हुआ तो इनमें सत्तावन प्रतिशत पर आपराधिक आरोप थे, जिनमें 36% पर गंभीर अपराध के आरोप थे। यानी वही उम्मीदवार ज्यादा जीते जिन पर आपराधिक घटनाओं में लिप्त होने का आरोप है। रिपोर्ट के मुताबिक जीतने के बाद इन धन कुबेरों की संपत्ति में और इजाफा होता चला जाता है। साल 2005 से अब तक सभी उम्मीदवारों के पास औसतन 1.09 करोड़ की संपत्ति, एक दशमलव शून्य नौ करोड़ की संपत्ति थी। जीत के बाद औसत संपत्ति बढ़कर दो दशमलव दो पाँच यानी कि 2.25 करोड़ हो गई। चुनाव मैदान में उतरे स्नातक और उसके अधिक की शिक्षा लेने वालों में 33% पर आपराधिक मामले दर्ज हैं। इनमें 21% शिक्षित उम्मीदवारों पर गंभीर आपराधिक मामलों का आरोप है। कम शिक्षित यानी कि 12वीं तक की शिक्षा ग्रहण करने वाले उम्मीदवारों में 29% की आप ही आपराधिक घटनाओं में आरोपी हैं। गंभीर आपराधिक घटनाओं की, के आरोपी 20% हैं। तो ये हमारा एक विशेष कवरेज था जो कि विशेष तौर पे हमने आपको एक आकलन दिखा बताया कि किस तरीके के उम्मीदवार आखिर हमारे और आपके बीच में इन चुनाव में आ रहे हैं और आपको कैसे अपने हिसाब से सही निर्णय लेना है। अभिषेक चंद्रा, सिटी पोस्ट।